हेलो गाईज, वेलकम बैक टो माई चैनल ट्रेवल विद पलक आज हम आए हैं सरोजी नगर माकेट में सरोजी नगर दिली का बहुत ही फेमस माकेट है और आप यहाँ कैब, बस या मेटो से भी आ सकते हैं नियरेस्ट मेटो स्टेशन सरोजी नगर है और आप चाहें तो आएने मेट्रो स्टेशन पर उतर कर आटो से भी आ सकते हैं तो चलिए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे सबसे पहले आप एक्सपोर्ट लेन में आते हैं तो शॉप नमबर 134 के बाहर आपको 200 रुपीज इच में में टी-शिर्ट्स मिल जाएंगी इन सब टी-शिर्ट्स की क्वालिटी बहुत अच्छी है और प्रिंट्स में भी आपको काफी सारे आप्शन्स मिल जाएंगे लाइट और डार्क दोनों ही कलर्स में टी-शिर्ट्स हैं और साइज की बात करें तो साइज आपको मीडियम टू लार्ज मिल जाएंगे एक्सपोर्ट लेन में शॉप नमबर 134 के बाहर ही आपको 50-50 रुपीज वाला स्टॉल में लेगा यहाँ पर आपको सब कुछ मिक्स मिलेगा टॉप्स, जैकेट्स, शर्ट्स, ड्रेसेज सबका मिक्स कलेक्शन है यह जो स्टॉल आप देख रहे हैं यह एक्सपोर्ट लेन में है और इसी लेन में आपको 50-50 रुपीज वाले और भी स्टॉल्स मिल जाएंगे उसी स्टॉल के पास ही एक 100 रुपीज वाला स्टॉल भी है यहाँ आपको वाइट और क्रीम कलर में टॉप्स एंड शर्ट्स मिल जाएंगी टॉप्स के काफी सारे आप्शन्स आपको यहाँ मिल जाएंगे और साइसेज भी अवेलिबल है फिर एक्सपॉर्ट लेन में ही 30 रुपीज वाला इयरिंग्स का स्टॉल आपको मिलेगा कलरफुल और ओक्सिडाइस दोनों तरह की इयरिंग्स यहाँ पर हैं उसी लेन में आपको 100 रुपीज वाला भी स्टॉल मिलेगा यहाँ आपको टॉप्स और टी शिर्ट का कलेक्शन मिलेगा साइजेज इन में आपको स्मॉल टू मीडियम मिल जाएंगे और क्वालिटी वाइस भी सही है और बॉइस के लिए भी आपको 20 प्रेंट्स में शिर्ट्स मिल जाएंगी फिर सेम लेन में आपको 90 रुपीज वाला भी कलेक्शन मिलेगा इसमें भी काफी सारे टॉप्स आपको ऐसे मिल जाएंगे जो एकदम फ्रेश है क्वालिटी की अगर बात करें तो 90 रुपीज के हिसाब से क्वालिटी अच्छी है इसमें आपको कुछ ऐसे भी टॉप्स मिलेंगे जो आप शॉप्स पर 200 रुपीज के देखेंगे और साइजेज में भी आपको लाज साइजेज मिल जाएंगे इनमें आपको कुछ ऐसी भी टॉप्स मिलेंगे जो थ्रिफ्टिट होंगे या फिर हो सकता है उनकी कंडिशन अच्छी ना हो तो आप उन्हें चेक जरूर करें और बीच बीच में आपको कुछ शॉट्स भी मिल जाएंगे एक्सपोर्ट लेन में ही लाल्स फर्णीशन के जस्ट नीचे आपको 200 रुपीज में ड्रेसेज मिल जाएंगे डिफ्रेंट प्रिंट्स में नील एंथ ड्रेसेज आपको इनमें मिल जाएंगे साइजिस की अगर बात करें तो सबके सेम साइजिस हैं और इनकी फिटिंग काफी अच्छी आती है क्योंकि वेस्ट साइड पर आपको इसमें इलास्टिक गिवन है उसके बाद सेम लेन में ही आपको 30 रुपीज वाले एरिंग्स के स्टॉल्स काफी जगा मिल जाएंगे कुछ स्टॉल्स में तो डिजाइन्स आपको काफी यूनिक मिल जाएंगे और उसी के स्टाइड में आपको बेल्ट का कलेक्शन मिलेगा ये बेल्ट आपको अराउंड 200 रुपीज की मिलेंगी फिस सेम लेन में आप शॉप नमबर 123 में आएंगे तो आपको 250 रुपीज में स्लिपर्स और सैंडल्स का काफी अच्छा कलेक्शन मिलेगा शूज से लेके हील्स तक आपको सब कुछ एक ही शॉप पे मिल जाएगा डेली वियर, ओफिस वियर और पार्टी वियर आपको जैसे भी फुट वियर चाहिए आप यहां से ले सकते हैं फुट वेर के साथ साथ आपको यहां बैक्स का भी काफी अच्छा कलेक्शन मिल जाएगा शॉप नमबर 123 के बहार ही आपको 350 रुपीज इश में हैंड बैक्स और स्लिंग बैक्स का कलेक्शन मिलेगा फिर 50 रुपीज में आपको कुछ मिक्स कलेक्शन मिल जाएगा इनमें आपको बच्चों के भी क्रोट्स मिल जाएगे इस तरह के 50 रुपीज वाले स्टॉल्स आपको सरोशी नगर में काफी जगा मिल जाएगे 50 रुपीज वाले जो स्टॉल्स होते हैं उनमें कलोट्स के क्वालिटी जदा अच्छी नहीं होती और आप ये बात मानके चलिए कि कुछ चीजे आपको इनमें डिफेक्टिव और थ्रिफ्टिट भी मिलेंगी लेकिन कुछ चीजे ऐसी भी होती हैं जो काफी यूनीक होती हैं और ब्रैंडड़ होती हैं फिश शॉप नमबर 121 के साइड में ही आपको कैप्स का कलेक्शन मिलेगा 200 रुपीज में इनमें भी आपको काफी सारे साइजे और कलर्स मिल जाएंगे कैप्स भी आपको 200 रुपीज में मिल जाएंगी पर 121 के पास ही आपको 100 रुपीज इज में बंदाना मिल जाएंगे इन्हें आप ऐसा टॉप भी कैरी कर सकते हैं काफी सारे कलर्स आपको इनमें मिल जाएंगे ये बंदाना आपको cotton fabric में मिलेंगे और quality भी बहुत अच्छी है आपको 200 और 250 रुपीज की रेंज में caps और hats मिल जाएंगी और यहीं आपको waste bags भी 200 और 250 रुपीज की रेंज में मिल जाएंगे और 100 रुपीज में आपको यहां earrings और bracelet का collection मिलेगा नमबर 121 के जस्ट नीचे ही आपको 250 रुपीज इच में mid length dresses मिल जाएंगी इसमें भी आपको काफी सारे prints मिलेंगे prints काफी सारे हैं और sizes की बात करें तो sizes सबके similar ही है और यहां आपको 250 रुपीज की रेंज में कुछ office wear stylish tops भी मिल जाएंगे light और dark दोनों ही colors में available है और इनकी quality भी अच्छी है वीडियो में आपने अभी तक जो कुछ भी देखा वो सब export lane में है फिर बिक्सी lane में आप आएंगे तो मंदिर के सामने ही आपको 350 रुपीज में bags का stall मिल जाएगा यहां आप जितने भी bags देख रहे हैं sling bags, hand bags, tote bags यह सारे 350 रुपीज इच हैं और इनकी quality भी बहुत अच्छी है और bags वाले stall के जस्ट साथ में ही आपको 10-10 रुपीज में scrunches मिल जाएंगे इनमें आपको net, cotton और satin fabric में भी scrunches मिलेंगे फिर bixi lane में आप आएंगे तो bixi showroom के जस्ट साथ में ही एक shop है उसके सामने ही आपको 100 रुपीज वाला stall मिलेगा यहां पे आपको best tie and die की t-shirts मिल जाएंगी और कुछ basic t-shirts भी हैं और उसी stall के पास आपको 100 रुपीज में एक और stall मिलेगा इसमें भी आपको basic t-shirts मिल जाएंगी कुछ t-shirts की quality और designs बहुत ही अच्छे हैं sizes इनमें आपको सारे मिल जाएंगे small to large और quality भी इन टॉप्स की अच्छी है बिक्सी शोरूम से थोड़ा आगे चलेंगे तो आपको jewelry का ये stall मिलेगा यहां पे आपको oxidized jewelry काफी अच्छे prices पर मिल जाएंगी neck pieces, earrings, bracelets सबका mix collection है और earrings भी आपको यहां heavy और light डोनों मिल जाएंगे choker set भी आप यहां से ले सकते हैं price range आपको 102, 250, 350 रूपीज मिलेगी और quality भी इनकी अच्छी है अगर आपको इस stall का number चाहिए तो अपनी पिछली एक वीडियो में मैंने इसका number भी provide किया है आप उसे check out कर सकते हैं यहां से आप heavy earrings के साथ lightweight choker भी ले सकते हैं silver और black color में आपको choker मिल जाएंगे fish shop number 178 के नीचे ही आपको 100 रूपीज में tops मिल जाएंगे tie and tie में बहुत ही अच्छे options आपको यहां मिल जाएंगे और काफी सारे colors भी हैं इसी के साथ ही आपको कुछ basic tops भी मिल जाएंगे तो guys आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं आप सबसे next वीडियो में वीडियो को end तक देखने के लिए thank you